Hello student, Kalyani IAS academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं Lakhan Dayma, आपको mppsc mains exam के लिए सेकेंड पेपर का फर्स्ट पार्ट पढ़ा रहा हूं, जिसका नाम है संविधान शासन व्यवस्था, राजनीति तथा प्रशासन संरचना। फ्रेंड, आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं जयप्रकाश नारायण के बारे में। तो जयप्रकाश नारायण जी को अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे उन्हें लोकनायक कहा जाता है और उन्हें जेपी के नाम से भी जानते हैं और जयप्रकाश भी कहते हैं। तो इतने नामों से इन्हें जाना जाता है। तो देखिए फ्रेंड, इसमें जयप्रकाश नारायण जी का जीवन परिचय। तो अभी मैं आपको सामान्य जीवन परिचय इनका पढ़ाऊंगा, उसके बाद फिर इनके द्वारा जो दिए गए विचार थे उनके विचार के बारे में मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो देखिए, इसमें पहले इनके अन्य नाम, तो अन्य नामों में लोकनायक, जेपी और जयप्रकाश, ठीक है, ये इनके अन्य नाम थे जयप्रकाश नारायण के, जो आपको याद रखना है। इसके बाद इनका जन्म कब और कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म 11 अक्टूबर 1902 ईस्वी को हुआ था। कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म स्थान आपको याद रखना होगा, ग्राम सीता बदियारा और जिला सारण, जो बिहार राज्य में आता है, ठीक है। तो यहाँ पर इनका जन्म हुआ था। इनके पिताजी का नाम क्या था, तो इनके पिता का नाम था हरसुल दयाल। और इनकी माता का नाम क्या था, तो इनकी माता का नाम आपको ध्यान रखना है फूल रानी देवी, ये इनकी माता का नाम था। इसके बाद इनकी, इनका विवाह कब हुआ था, तो इनका विवाह 1920 में हुआ था और इनकी पत्नी का नाम प्रभावती देवी था, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद में देखिए फ्रेंड, इसमें आगे इनकी शिक्षा, तो इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा होती है यह पटना में हुई थी, जो आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर 1921 में वे गांधी जी के नेतृत्व में चल रहे असहयोग आंदोलन, इसमें भाग लेते हैं। फिर इसके बाद में 1922 ईस्वी में वे अध्ययन के लिए, पढ़ाई के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका चले जाते हैं और उन्होंने वहाँ 8 वर्ष तक अध्ययन किया था और उन्होंने बर्कले में कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में एडमिशन लिया था या प्रवेश लिया था, ठीक है, यहाँ पर इन्होंने पढ़ाई की थी। अब इसके बाद में इनके उस समय आर्थिक स्थिति ठीक न होने के कारण इन्होंने अमेरिका में अपने अध्ययन को सुचारू रूप से चलाने के लिए जयप्रकाश जी ने कई कार्य किए थे, ठीक है। यहाँ तक कि उन्होंने अपनी पढ़ाई को जारी रखने के लिए जूतों पर भी पॉलिश की थी और जो होटल होते हैं तो होटल के शौचालय भी इन्होंने साफ किए थे। इसके बाद फिर अमेरिका में ही वे मार्क्सवाद के प्रभाव में आए और जे लव स्टोन के मार्क्सवादी विचारों का उन्होंने भी समर्थन किया था। तो ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। इसके बाद फिर आगे देखिए, इसमें यहीं पर उन्होंने एम एन राय, ठीक है, तो एम एन राव और ठीक है, तो ये एम एन राव की जो रचनाएं थी उनका अध्ययन भी उन्होंने यहीं पर किया था।
इसके बाद फिर जब ये भारत आते हैं तो स्वदेश, स्वदेश लौटने के बाद ये भारतीय राजनीति में सक्रिय हो जाते हैं और जवाहरलाल नेहरू के संपर्क में आए थे। इसके बाद फिर 1934 ईस्वी में, 1934 में उन्होंने कई अन्य साथियों के साथ या उनके सहयोग से कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी। ये आपको ध्यान रखना है। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जयप्रकाश नारायण ने कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना कब की थी, तो इन्होंने 1934 में की थी। तो इनके जो साथी लोग थे, इन साथियों के सहयोग से इन्होंने कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना की है 1934 में। इसके बाद फिर 1942 में जब महात्मा गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था, ठीक है, तब जयप्रकाश नारायण उस समय हजारीबाग जेल में बंद थे। इसके बाद फिर भारत छोड़ो आंदोलन में भी इन्होंने भाग लिया था, ठीक है। तो भारत छोड़ो आंदोलन में जब इन्होंने भाग लिया था तो इसके कारण इन्हें पकड़कर जेल में बंद कर दिया गया था। लेकिन कुछ समय बाद ही जेल से भाग निकलते हैं, किंतु फिर से इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है और अप्रैल 1946 ईस्वी में उन्हें छोड़ दिया गया था। इसके बाद इनकी सेवाओं और इनके त्याग से गांधी जी बहुत अधिक प्रभावित हुए थे और इसी कारण गांधी जी ने फिर इन्हें अध्यक्षता के लिए प्रस्ताव भी पेश किया था। लेकिन कांग्रेस की जो कार्यकारिणी थी या कांग्रेस की जो कार्यकारिणी समिति होती है, उस कार्यकारिणी समिति ने इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया था। फिर इसके बाद में आगे देखें इसमें तो अगला है कि ये इन्होंने देश की स्वतंत्रता के पश्चात उन्होंने सरकार में किसी पद पर बने रहना स्वीकार नहीं किया था। उन्होंने 1948 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को छोड़कर भारतीय समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी, ये आपको ध्यान रखना है। और बाद में इस पार्टी ने प्रजा समाजवादी पार्टी का रूप ले लिया था। इसके बाद फिर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में वे विनोबा भावे के नेतृत्व में चले गए और उन्होंने सर्वोदय आंदोलन की तरफ अपना रुख किया था, ठीक है। तो ये सर्वोदय आंदोलन में शामिल हो जाते हैं कब, उन्नीस सौ बावन में। और अब वे सत्ता की राजनीति से अपने आप को दूर रखने लगे थे। जयप्रकाश नारायण जी सत्ता में बिल्कुल नहीं आना चाहते थे और जो सत्ता की राजनीति थी इससे दूर चले गए, मतलब इसमें शामिल फिर नहीं हुए। उन्हों-, उनका फिर एकमात्र उद्देश्य रह गया था जनता के कल्याण के लिए कार्य करना है, ठीक है, समाज सेवा करना है, ठीक है, समाज के कल्याण के लिए कार्य करना है, ये उनका उद्देश्य हो जाता है। फिर 1970 से 72 के बीच उन्होंने अपना अधिकांश समय बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में नक्सलवादी विद्रोह को समाप्त करने में लगाया था। इसके बाद फिर 1965 में इनको जन सेवा के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया था, ये आपको याद रखना है। तो एग्जाम में क्वेश्चन आपसे तीन नंबर में पूछा जा सकता है कि जयप्रकाश नारायण को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार कब दिया गया था, तो 1965 में इनको दिया गया था जनसेवा के लिए। इसके बाद फिर उन्नीस सौ बहत्तर में उनके आदर्शों से प्रेरित होकर चंबल घाटी में लगभग 400 डाकुओं ने आत्मसमर्पण कर दिया था। ठीक है, इन्होंने लोगों को समझाया कि गलत कार्य नहीं करना चाहिए, नैतिक कार्य करना चाहिए, तो इनकी बातों को कुछ लोगों ने स्वीकार किया और चंबल घाटी में 400 डाकुओं ने आत्मसमर्पण कर दिया था। इसके बाद फिर मार्च 1974 में सरकार की नीतियों के विरुद्ध शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने के लिए उन्होंने छात्र संघर्ष समिति का नेतृत्व भी किया था। फिर इसके बाद में 26 जून 1975 को जब वे देश में आंतरिक आपात स्थिति घोषित कर दी गई थी, हमारे भारत में 26 जून 1975 को आंतरिक आंतरिक आपात स्थिति घोषित कर दी गई थी, मतलब आपातकाल लगा दिया गया था। ठीक है, तो आंतरिक अशांति के आधार पर जब आपातकाल लगाया गया था भारत में, तो अन्य विपक्षी नेताओं के साथ जयप्रकाश को भी नज़रबंद कर दिया गया था। फिर इसके बाद में 12 नवंबर 1975 को गंभीर बीमारी की हालत में उन्हें जेल से छोड़ भी दिया गया था। फिर इसके बाद में 1977, 1977 के लोकसभा चुनावों के दौरान वे आगे आते हैं और 23 जनवरी 1977 को जनता पार्टी का उन्होंने गठन किया था, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर चुनावों के बाद उनको लोकनायक के नाम से जाना जाने लगा था। ठीक है, तो जनता पार्टी को आज आप देख रहे हैं, तो जनता पार्टी की स्थापना में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। और इसके बाद इन्होंने जनता के लिए जो कल्याणकारी कार्य किया था, तो इनके इस कार्यों को देखते हुए जयप्रकाश जी को लोकनायक के नाम से जाना जाने लगा। ठीक है, इसके बाद फिर अंत में देखिए इनकी मृत्यु कब होती है, तो इनकी मृत्यु 8 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्यासी, मतलब 8 अक्टूबर 1979 को इनका निधन अकस्मात हो जाता है। तो अचानक इनकी मृत्यु हो जाती है। इसके बाद फिर जब इनकी मृत्यु हो जाती है तो इनकी मृत्यु से देश अधिक दुखी हुआ था। ठीक है, इसके बाद फिर इनकी मृत्यु के पश्चात इन्हें भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था। तो भारत रत्न इन्हें कब दिया गया था, तो 1999 में, 1999 में इन्हें भारत रत्न दिया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद आगे देखिए इसमें कि उन्होंने अपने जीवन का आरंभ एक साम्यवादी के रूप में किया था, परंतु साम्यवादी विचारधारा से गुजरते हुए लोकतांत्रिक समाजवादी, गांधीवादी और सर्वोदयवादी विचारधारा एवं संपूर्ण क्रांति के प्रवर्तक के रूप में उन्होंने अपना पूरा जीवन व्यतीत किया था।
इसके बाद फिर जयप्रकाश नारायण को आधुनिक भारत के इतिहास में देश के तीन लोकप्रिय आंदोलन में सक्रिय भाग लेने का गौरव प्राप्त है। अर्थात कि जयप्रकाश जी ने तीन आंदोलन में भाग लिया था। तो वे तीन आंदोलन कौन-कौन से हैं? तो पहला आंदोलन था भारत छोड़ो आंदोलन, दूसरा था भ्रष्टाचार और अधिनायकवाद के खिलाफ आंदोलन, और तीसरा था भूदान आंदोलन। तो ये तीन आंदोलन में इन्होंने सक्रिय भूमिका निभाई थी, इन उनकी महत्वपूर्ण भूमिका इन आंदोलनों में रही है। इसके बाद फिर उन्होंने न केवल अपने जीवन को जोखिम में डालते हुए भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ब्रिटिश औपनिवेशिक शासकों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, बल्कि सत्तर के दशक में भ्रष्टाचार और अधिनायकवाद के खिलाफ भी इन्होंने आंदोलन का नेतृत्व किया था। इसके बाद फिर दस वर्षों तक इन्होंने भूदान आंदोलन में भाग लिया और हृदय परिवर्तन के द्वारा बड़े पैमाने पर सामाजिक परिवर्तन लाने का कार्य किया था। ठीक है फ्रेंड, तो ये इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है जो आपको याद रखना है। इसके बाद फिर एग्जाम में तीन नंबर में आपसे यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जयप्रकाश नारायण ने तीन आंदोलन में भाग लिया था, तो बताइए वे तीन महत्वपूर्ण आंदोलन कौन-कौन से हैं। तो इन तीनों आंदोलन के नाम आपको ध्यान रखना है जो मैं आपको बता चुका हूँ। इसके बाद आगे देखिए जयप्रकाश नारायण की रचनाएं। तो जयप्रकाश नारायण जी की रचनाएं कौन-कौन सी है? तो देखिए इसमें पहली रचना आती है समाजवाद क्यों, ठीक है। इसके बाद फिर आती है दूसरी रचना ट्विंस स्ट्रगल। फिर इसके बाद में अगली रचना आती है समाजवाद, सर्वोदय और लोकतंत्र। फिर इसके बाद में अगली रचना आती है इनकी समाजवाद से सर्वोदय की ओर। फिर इसके बाद में अगली रचना है कि a picture of Sarvodaya social order. फिर इसके बाद में अगली रचना होती है कि स्वराज्य फॉर the people. फिर इसके बाद में अगली रचना है इनकी कि पीपुल्स वॉलेंट्री एक्टिविटी, ठीक है। इसके बाद फिर अगली रचना होती है इनकी भारतीय राजव्यवस्था का पुनर्निर्माण। फिर इसके बाद में जेल डायरी और इसके बाद फिर अगली रचना है इनकी समग्र क्रांति, ठीक है। इसके बाद फिर अगली रचना है इनकी क्रांति का आधुनिक प्रयोग और फेस टू फेस। ये इनकी सारी रचनाएं फ्रेंड, ये रचनाएं आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है तीन नंबर में कि जयप्रकाश नारायण जी की रचनाएं लिखिए, तो तीन नंबर में अगर पूछ रहा है तो तीन रचनाएं आपको लिखना है, ठीक है। इसके बाद इनकी जो सभी रचनाएं हैं तो इन सभी रचनाओं का संग्रह हमें किसमें प्राप्त होता है, तो इनकी सभी रचनाओं का संग्रह ए रिवोल्यूशनरी क्वेस्ट के नाम से प्रकाशित हुआ है, जो आपको ध्यान रखना है। तो यह भी तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जयप्रकाश नारायण की सभी रचनाएं किस नाम से प्रकाशित हुई थी, तो ये ए रिवोल्यूशनरी क्वेस्ट इसके नाम से इनकी सारी रचनाएं प्रकाशित हुई थी। तो इन सभी का संग्रह है ये, ठीक है।
अब इसके बाद में आगे देखिए, समाजवाद की स्थापना हेतु जयप्रकाश नारायण जी के कुछ सुझाव हैं। तो भारत में समाजवाद की स्थापना के लिए उन्होंने कुछ सुझाव दिए थे। तो सुझाव में इनका पहला सुझाव देखिए कि उत्पादन, विनिमय और वितरण हेतु सरकारी समितियों को संगठित करना और उन्हें बढ़ावा देना या प्रोत्साहित करना। दूसरा सुझाव इनका यह था कि भूमि कर कम करना है। तीसरा सुझाव था कि प्रमुख उद्योगों का राष्ट्रीयकरण किया जाए। इसके बाद फिर अगला इनका था सुझाव सहकारी और सामूहिक खेती। फिर इसके बाद में अगला सुझाव था इनका कि राज्य द्वारा स्थापित उद्योग। तो ये इनके सुझाव हैं। तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जयप्रकाश नारायण ने समाजवाद की स्थापना के लिए जो सुझाव दिए थे वे कौन-कौन से थे। तो ये सुझाव आपको तीन नंबर में लिखना होगा। अब इसके बाद देखिए इसमें जयप्रकाश नारायण के विचारों पर प्रभाव। तो जयप्रकाश नारायण के विचारों पर किस किस का प्रभाव पड़ा है तो ये इसमें देखिए। तो पहला प्रभाव देखिए इन पर पारिवारिक पृष्ठभूमि का प्रभाव। तो जयप्रकाश नारायण पर पारिवारिक पृष्ठभूमि का प्रभाव व्यापक रहा है। तो उन पर उनके माता-पिता की सरलता तथा उनकी उदारता का प्रभाव इन पर पड़ा था। इनके पिताजी भी उदार हृदय वाले व्यक्ति थे, ठीक है। इसके बाद फिर उनके विचारों पर उनकी पत्नी प्रभावती आस्था रखती थी, ठीक है। तो जो जयप्रकाश नारायण के विचार थे उनके विचारों पर इनकी पत्नी भी आस्था रखती थी। इसके बाद वे जीवन भर उनके कार्यों में सहयोगी रही हैं। इसके बाद फिर श्रीमती प्रभावती को गांधीवाद में अटूट आस्था थी। तो गांधी जी के विचारों में जयप्रकाश नारायण भी विश्वास रखते थे और इनकी पत्नी प्रभावती यह भी विश्वास रखती थी, ठीक है। इसके बाद फिर आगे देखिए इसमें अमेरिका की लोकतांत्रिक व्यवस्था। तो अमेरिका की लोकतांत्रिक व्यवस्था का भी इन पर प्रभाव पड़ा है जयप्रकाश नारायण पर। तो संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रवास के दौरान जब वहाँ पर गए थे जयप्रकाश नारायण संयुक्त राज्य अमेरिका में, तो वहाँ की जो लोकतांत्रिक व्यवस्था थी, तो लोकतांत्रिक व्यवस्था के मूलभूत आदर्शों से जयप्रकाश नारायण अधिक प्रभावित हुए थे। इसके बाद फिर अगला प्रभाव है इन पर कुछ महान व्यक्ति थे, तो कुछ महान व्यक्तियों का भी प्रभाव इन पर रहा है। तो वे महान व्यक्ति कौन-कौन है जिनका जयप्रकाश नारायण पर प्रभाव पड़ा है, तो इसमें देखिए पहले थे मार्क्स और इसके बाद फिर लेनिन, इनके विचारों का भी प्रभाव इन पर पड़ा है। इसके बाद भारत में महात्मा गांधी, विनोबा भावे और आचार्य नरेंद्र देव, ये इनसे अधिक प्रभावित हुए थे जयप्रकाश नारायण, और इन महान व्यक्तियों का प्रभाव जयप्रकाश नारायण पर पड़ा है। इसके बाद फिर उनके विचारों में लोकतंत्र, समाजवाद, साम्यवाद, गांधीवाद तथा सर्वोदय, इन सभी का अभूतपूर्व समन्वय देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये सब आपको ध्यान रखना फ्रेंड। अब इसके बाद इसमें देखिए आगे ग्रामीण संस्कृति व पर्यावरण। तो जयप्रकाश नारायण के व्यक्तित्व पर ग्राम जीवन या ग्रामीण जीवन की संस्कृति और पर्यावरण का प्रभाव भी अधिक पड़ा है। फिर इसके बाद में भगवत गीता का भी जयप्रकाश नारायण पर प्रभाव पड़ा है। तो बाल्यकाल से ही ये नैतिक मूल्यों के प्रति जयप्रकाश का आकर्षण रहा था और श्रीमद् भगवत गीता से इन्हें प्रेरणा मिलती है। इसके बाद फिर अपना इन्होंने राजनीतिक जीवन प्रारंभ करते समय वे गीता के, तो गीता के जो कर्म करो इसके संदेश से अधिक प्रेरित हुए थे। ठीक है फ्रेंड, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये इन पर जयप्रकाश नारायण पर इन सभी का प्रभाव रहा है। इसके बाद फिर आगे देखिए इनके राजनीतिक विचार। तो जयप्रकाश नारायण के कुछ विचारों में पहला विचार शुरू होता है राजनीतिक विचार। अब राजनीतिक विचारों के अंतर्गत इनके विचार कौन-कौन से हैं, तो इसमें देखिए पहला कि सामुदायिक लोकतंत्र में सत्ता का विकेंद्रीकरण किया जाए। दूसरा इनका विचार था लोकनीति एवं लोक शक्ति। अगला विचार है इनका राज्य पर विचार। फिर इसके बाद में आधुनिक लोकतंत्र, फिर दल विहीन लोकतंत्र, फिर नागरिक स्वतंत्रता, फिर इसके बाद में संपूर्ण क्रांति, फिर इसके बाद राष्ट्रवाद एवं अंतर्राष्ट्रवाद। ये सब इनके राजनीतिक विचार हैं जयप्रकाश नारायण के। ठीक है फ्रेंड, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब इसमें पहले हम शुरू करते हैं इनके विचारों में, राजनीतिक विचारों में। ठीक है, तो राजनीतिक विचारों में इनका जो प्रथम विचार था सामुदायिक लोकतंत्र में सत्ता का विकेंद्रीकरण, इसको शुरू करने से पहले इनके द्वारा कुछ महत्वपूर्ण बातें बताई गई थी जो आपको ध्यान रखना है। तो देखिए कि जयप्रकाश नारायण व्यक्ति की स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुता में विश्वास करते थे। ठीक है, और जयप्रकाश नारायण के लोकतंत्र संबंधी विचारों पर एम एन रॉय और महात्मा गांधी का अधिक प्रभाव पड़ा था, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर जयप्रकाश नारायण ने लोकतंत्र धारणा को सर्वोदय लोकतंत्र या लोक स्वराज्य कहा था, जिसे अनेक नाम दिए गए थे। जैसे इन्होंने इसे सहगामी लोकतंत्र, दल विहीन लोकतंत्र और समुदायवादी लोकतंत्र, इतने नामों से इन्होंने बताया था या इतने नाम इनके बताए थे। इसके बाद फिर भारत के लिए सामुदायिक लोकतंत्र को उन्होंने एक आदर्श लोकतांत्रिक प्रणाली माना था। उनकी संकल्पना या उनकी कल्पना मुख्यतः तीन प्रेरणाओं पर आधारित थी। तो कौन-कौन सी तीन प्रेरणा है? तो प्रथम प्रेरणा होती है कि राज्य व्यवस्था की प्राचीन भारतीय परंपरा, दूसरी होती है मानव की मूलभूत सामुदायिक प्रवृत्ति, तीसरा होता है सत्ता के आधार की व्यापकता।
तो उनकी कल्पना ये तीन प्रेरणाओं पर आधारित थी, ये आपको ध्यान रखना है। तो एग्जाम में तीन नंबर में आपसे यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जयप्रकाश नारायण की जो कल्पना है वह तीन प्रेरणाओं पर आधारित है, तो बताइए वे तीन प्रेरणाएं कौन-कौन सी है। तो ये तीन प्रेरणा आपसे तीन नंबर में पूछी जा सकती हैं, जो आपको याद रखना होगा। अब अगला देखिए फ्रेंड, इसमें सामुदायिक लोकतंत्र में सत्ता का विकेंद्रीकरण। तो जयप्रकाश नारायण जी का राजनीतिक विचार में उनका यह पहला विचार है। तो देखिए इसमें सामुदायिक लोकतंत्र में सत्ता का विकेंद्रीकरण, तो <clears throat> जयप्रकाश नारायण ने सत्ता के विकेंद्रीकरण की ग्राम स्तर से लेकर राष्ट्र स्तर तक पांच स्तरीय योजना प्रस्तुत की थी। तो ये पांच स्तरीय योजना में पहली योजना इनकी देखिए यहाँ पर ग्राम स्तर पर ग्राम सभा, ठीक है। तो पहले स्तर पर इन्होंने स्थानीय समुदाय की सर्वोच्च राजनीतिक संस्था ग्राम सभा होगी, इसके बारे में उन्होंने बताया था, और गांव के सभी वयस्क इसके सदस्य रहेंगे, ये उन्होंने कहा था। और ग्राम सभा सामुदायिक लोकतंत्र की आधारभूत इकाई होगी, जिसे ग्राम से संबंधित सभी विषयों पर अंतिम निर्णय लेने का अधिकार होगा तथा कार्यपालिका के रूप में ग्राम पंचायत को चुनने का अधिकार भी इसे होगा। इसके बाद फिर ये कहते हैं कि ग्राम सभा अपने कार्यों का संचालन पंचायत के माध्यम से करेगी, और जयप्रकाश ने पंचायत को ग्राम सभा की कार्यपालिका की संज्ञा दी थी, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर आगे देखिए इसमें पंचायती राज वास्तविक अर्थों में सहयोगशील लोकतंत्र का आधार बने, इसके लिए जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा कुछ शर्तें आवश्यक बताई गई है। तो ये शर्तें कौन-कौन सी है, तो देखिए इसमें पहली शर्त यह है कि हर स्तर पर स्थानीय संस्था को अपने कार्यों को पूरा करके न्यूनतम साधनों की प्राप्ति करना होगा, ये पहली शर्त उन्होंने बताई। दूसरी शर्त यह है कि पंचायती राज को या पंचायती राज का अपने अधीन कर्मचारियों पर नियंत्रण, ये कर्मचारी पंचायती राज के प्रति पूर्ण उत्तरदायी रहे, ठीक है। तो जो पंचायती राज होगा तो पंचायती राज अपने अधीन कर्मचारियों पर नियंत्रण रखें और ये कर्मचारी पंचायती राज के प्रति उत्तरदायी होंगे। इसके बाद फिर अगला है जनता का प्रशिक्षण। इसके बाद फिर पंचायती राज व राजनीतिक दलों से पृथक्करण, ठीक है। मतलब जो राजनीतिक दल होते हैं ये राजनीतिक दल से बिल्कुल अलग होना चाहिए पंचायती राज। इसके बाद फिर सत्ता का वास्तविक हस्तांतरण, तो इस संदर्भ में जयप्रकाश पंचायती राज में सत्ता के तीनों स्तरों के व्यक्तियों को वे सब काम देने का अवसर देना चाहते हैं जो उनकी क्षमता के अनुकूल हो, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इन्होंने पंचायती राज के संबंध में कुछ शर्तें बताई थी जयप्रकाश नारायण जी ने। अब इसके बाद देखिए आगे क्षेत्रीय स्तर पर या फिर समुदाय।
तो क्षेत्रीय स्तर या समुदाय, तो इसके अंतर्गत इस स्तर पर उन्होंने पंचायत समिति प्रमुख संस्था बताई थी। तो उन्होंने कहा था कि इस स्तर पर प्रमुख संस्था होगी पंचायत समिति, और जिसका चुनाव उस क्षेत्र की ग्राम पंचायतों के सदस्यों के द्वारा किया जाएगा। इसके बाद फिर जिला स्तर पर परिषद, तो जिला स्तर या जिसे हम परि-, जिला परिषद कहते हैं, तो जिला स्तर पर जिला परिषद होगी और जिला परिषद का गठन उस क्षेत्र में आने वाली पंचायत समिति के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों के द्वारा होगा। फिर इसके बाद में अगला आता है इसमें प्रांतीय स्तर पर या फिर राज्य विधानसभा। तो किसी प्रांत में स्थित जिला समुदाय से प्रांतीय सभा का गठन होगा और प्रांतीय स्तर पर कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग प्रांतीय सभा द्वारा गठित समितियों के द्वारा सामूहिक रूप से किया जाएगा। इसके बाद फिर ऐसे ही राष्ट्रीय स्तर पर लोकसभा होगी। तो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय सभा या जिसे लोकसभा भी कहा जाता है, तो सामुदायिक लोकतंत्र में राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय सभा होगी और राष्ट्रीय सभा के प्रतिनिधियों का निर्वाचन प्रांतीय सभाओं के सदस्यों के द्वारा किया जाएगा और राष्ट्रीय सभा अपनी कार्यपालिका की नियुक्ति करेगी जो उसके प्रति उत्तरदायी होगी, यह इन्होंने कहा है। इसके बाद फिर अब आगे देखिए कि जयप्रकाश नारायण सामुदायिक लोकतंत्र का आधार पंचायती राज व्यवस्था को बनाना चाहते थे, जिससे पंचायती राज के माध्यम से लोक स्वराज्य की स्थापना की जा सके। और जयप्रकाश नारायण जी की सत्ता के विकेंद्रीकरण की योजना महात्मा गांधी के सामुद्रिक तरंगों के सिद्धांत के समान दिखाई देती है। इसके बाद फिर अगला है कि जयप्रकाश नारायण जन सहयोग, जन सहभागिता और जन स्वीकृति से लोकतंत्र की स्थापना करना चाहते थे। इसके लिए जयप्रकाश नारायण जी ने लोक स्वराज्य में लिखा था, तो क्या लिखा था कि मेरा मन भी वैसा ही सोचता है जैसा अक्सर गांधी जी जोर देते रहते थे, जिसमें सरकार को नीचे के स्तर से ऊपर की ओर ले जाना चाहिए। तो ये उन्होंने अपने विचार व्यक्त किए थे। अब इसके बाद में जयप्रकाश नारायण का सहभागी स्वशासित या सहभागी लोकतंत्र स्वशासित स्वपर्याप्त कृषि औद्योगिक ग्रामीण व्यवस्था पर आधारित है, जिसमें जनता की समितियां बनाकर काम करना चाहिए और लोक समितियों के कार्यों पर महत्व देते हुए जयप्रकाश जी ने कहा था कि एक लोकतंत्र की सफलता के लिए समितियों का होना आवश्यक है। तो ये इन्होंने कहा था। इसके बाद फिर आगे देखिए इसमें कि जयप्रकाश नारायण जी ने कहा था कि राजनीतिक लोगों और लोकसभा तथा विधानसभा के हाथों से कामों को छीनकर इन्हें वापस लोगों को सौंपने का हमारा उद्देश्य है। इनका कहने का तात्पर्य ये था कि निचले स्तर पर भी ग्राम सभा, इसके बाद में फिर ग्रामीण स्तर पर ये ग्राम पंचायत होनी चाहिए, जनपद स्तर पर जनपद पंचायत, जिला पंचायत, इनकी बात उन्होंने की थी। इनका कहना था कि अगर नीतियाँ जमीनी स्तर से बनेगी, ग्रास रूट लेवल से अगर पॉलिसी बनाई जाएगी तो हमारी योजनाएं कभी भी फेल नहीं होगी। इसके बाद फिर जयप्रकाश नारायण ने सन 1977 में जनता सरकार की स्थापना के बाद देश के प्रत्येक गांव में जनता की समितियां बनाने की अपील की थी और उनका यह विश्वास था कि नागरिक अधिक से अधिक कार्य करें और सरकार के कार्यों पर नियंत्रण रखें, जो कि लोकतंत्र की आधारशिला है। इसके बाद फिर जयप्रकाश नारायण व्यक्ति का संतुलित एवं समन्वित विकास करना चाहते थे। फिर इसके बाद में वे वर्गविहीन, जातिविहीन, दलविहीन समाज की स्थापना करना चाहते थे और उनका राजनीतिक पार्टियों में कोई विश्वास नहीं था। इसके बाद फिर जयप्रकाश नारायण एक आशावादी व्यक्ति थे और उनका सहभागी लोकतंत्र का विश्वास जनता को स्वशासित होने की क्षमता पर ही आधारित था। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। इसके बाद फिर आगे देखिए, जयप्रकाश नारायण जी ने कहा था कि प्रशासन की कार्रवाई पर जनता के द्वारा निगरानी रखना न केवल अधिकार बल्कि उनका कर्तव्य भी है और इस समिति में लोक प्रतिनिधि अपने को जनता का स्वामी न समझे, जनता का सेवक समझना चाहिए। ठीक है, उन्होंने कहा था कि जितने भी प्रशासनिक वर्ग हैं या जितने भी लोक प्रतिनिधि होते हैं, ये अपने आप को जनता का स्वामी न समझें बल्कि जनता का सेवक समझकर कार्य करेंगे तो हमारे देश में विकास तेजी से होगा। इसके बाद फिर अगला आता है कि जयप्रकाश नारायण ने यह भी माना था कि राजनीतिक विकेंद्रीकरण आर्थिक विकेंद्रीकरण के बिना प्रभावहीन है, बेकार है और उनके सामुदायिक लोकतंत्र में अर्थव्यवस्था सहयोगी और सहभागी होगी। वे एक आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था बनाना चाहते थे। कृषि और उद्योग दोनों में ही संतुलन बनाना चाहते थे, दोनों में ही संतुलन स्थापित करना चाहते थे। ये विचार था जयप्रकाश नारायण का। इसके बाद फिर जयप्रकाश के अनुसार लोकतंत्र की सबसे बड़ी आवश्यकता यह है कि व्यक्ति की निर्भरता राज्य पर कम से कम होना चाहिए, ये जयप्रकाश जी का कहना था। इसके बाद फिर श्री सच्चिदानंद जी के शब्दों में कि लोकतंत्र के संबंध में जयप्रकाश नारायण की धारणा है कि उसमें लोक की प्रधानता हो और तंत्र गौण हो, मतलब जनता ज़्यादा से ज़्यादा कार्य करे, जनता की सहभागिता ज़्यादा से ज़्यादा हो। ठीक है, इसमें प्रशासनिक क्षेत्र का या फिर जो सरकारी तंत्र है उसका हस्तक्षेप कम से कम हो, ये उनका विचार था जयप्रकाश नारायण का। अब इसके बाद देखिए लोकनीति एवं लोक शक्ति।
तो जयप्रकाश नारायण जी राजनीतिक शक्ति का पूरी तरह विकेंद्रीकरण करना चाहते थे। उनका सहभागी लोकतंत्र, ठीक है, सावयव लोकतंत्र या जिसको हम सामुदायिक लोकतंत्र भी कहते हैं, एक सर्वोदय कार्यक्रम है। सर्वोदय का मतलब होता है सभी का उदय, ठीक है, और इसमें मानव के लिए शक्ति और समृद्धता है। यदि हम अपनी आवश्यकताओं को कम कर दें तो समानता, स्वतंत्रता और बंधुता या भ्रातृत्व एक साथ रह सकते हैं और जीवन में अनुशासन भी जरूरी होता है। इसके बाद उन्होंने कहा कि लोकनीति और लोकशक्ति के बिना राजनीतिक व्यवस्था व सामाजिक परिवर्तन निरर्थक हो जाएंगे। लोगों के सामाजिक, मानसिक, नैतिक, बौद्धिक, राजनीतिक व जिसमें, ठीक है, तो राजनीतिक व समाज में सामाजिक न्याय, समानता, स्वतंत्रता के लिए लोक शक्ति आवश्यक है, जिसमें वर्गहीन, राज्यहीन व्यवस्था की स्थापना हो सकती है और यह हिंसा, शक्ति और दंड से संभव नहीं है। ठीक है, तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है लोकनीति के बारे में और लोक शक्ति के बारे में। इसके बाद फिर आगे वे कहते हैं कि यह वही शक्ति है जिसको महावीर, बुद्ध, ईसा इन्होंने बताया था, यानी प्रेम, अहिंसा और करुणा की शक्ति हमें राजसत्ता से अलग रहकर तीसरी शक्ति का विकास करना है। इसके बाद इसीलिए गांधी जी ने कहा था कि जो अहिंसा में विश्वास करता है उसे राजनीति में नहीं जाना चाहिए। इसलिए विनोबा भावे या विनोबा जी ने लोक सेवकों को राजनीति में जाने की सलाह न दी। उन्होंने कहा था विनोबा जी ने कि जो भी लोक सेवक हो तो लोक सेवक को राजनीति में नहीं जाना चाहिए और राजनीति के बदले उसे लोकनीति की कल्पना उन्होंने की थी, मतलब लोकनीति को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। इसके बाद फिर जयप्रकाश नारायण जी ने विनोबा के साथ या विनोबा भावे के साथ या विनोबा जी के साथ लोक शक्ति व लोकनीति बनाने के लिए व्यापक प्रयोग किए थे तथा इन प्रयोगों में उन्हें अधिक सफलता भी मिली थी। ठीक है फ्रेंड, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर अगला आ जाता है राज्य। तो राज्य के बारे में जयप्रकाश जी का क्या कहना है, तो ये इसमें देखिए। इसके बाद देखिए इसमें तो जयप्रकाश नारायण भी गांधीवादी तथा मार्क्सवादी विचारधारा की तरह राज्य को एक आत्मा रहित मशीन मानते थे। ठीक है, तो जैसे हम देखते हैं गांधी जी ने भी राज्य का विरोध किया था, कार्ल मार्क्स ने किया था, ऐसे ही जयप्रकाश नारायण भी राज्य का विरोध करते हैं और इसका विरोध कहते हुए कहते हैं कि राज्य क्या है, तो उन्होंने कहा कि राज्य एक आत्मा रहित मशीन होता है। ये जयप्रकाश जी का कहना था। और यह एक ऐसा यंत्र है जो व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास में बाधा पहुंचाता है और इसलिए उन्होंने राज्य को कम शक्तियां देने की बात की थी। ये आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है पाँच नंबर में कि जयप्रकाश नारायण के अनुसार राज्य क्या है या राज्य के संबंध में जयप्रकाश नारायण के विचार लिखिए, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। उन्होंने कल्याणकारी राज्य की धारणा को भी नौकरशाही के हितों का पोषण बताया था। ठीक है, उन्होंने कहा था कि जिस कल्याणकारी राज्य की हम बात कर रहे हैं तो यह कल्याणकारी राज्य भी जो नौकरशाही होती है उन्हीं के हितों का पोषण करती है या नौकरशाही के हितों को ही बढ़ावा देती है कल्याणकारी राज्य के बारे में, ऐसा उन्होंने कहा था। इसके बाद फिर गांधी जी की तरह वे भी राज्य को कम से कम शक्तियों को सौंपने के पक्ष में थे। तो जयप्रकाश जी का भी कहना था कि जो राज्य है तो राज्य को कम से कम शक्तियां दी जानी चाहिए। और उन्होंने कहा कि मुझे न तो पहले विश्वास था और न अब है कि राज्य पूर्ण रूप से कभी लुप्त हो जाएगा, परंतु मुझे यह विश्वास है कि राज्य के कार्यक्षेत्र को जहां तक संभव हो घटाने के प्रयास करना सबसे अच्छा उद्देश्य है। ये उन्होंने कहा था राज्य के बारे में। तो ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। तो अगर एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि जयप्रकाश नारायण जी के अनुसार राज्य के संबंध में विचार क्या थे, तो ये विचार आपको लिखना होगा। ठीक है फ्रेंड, तो आज का हमारा लेक्चर समाप्त होता है। इसका जयप्रकाश नारायण जी का जो बचा हुआ पार्ट है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में आपको पूरा पढ़ाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।